So hello guys, welcome back to my channel अर्थशास्त्र की नगरी। सो गाइस, जैसे कि आपने थंबनेल के अंदर देख ही लिया है, जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं प्री बोर्ड्स के डेट शीट के रिगार्डिंग। आप बोलेंगे यार सीबीएसई ने तो कोई डेट शीट निकाली नहीं है, तुम कौन सी डेट शीट को लेकर आ गए, ये कहाँ से डेट शीट आ गई, ये तो वेबसाइट पे कोई डेट शीट ही नहीं है। तो मेरे भाई, ये जो प्री बोर्ड की जो डेट शीट है, मैं आपको बता दूँ ये कौन सी डेट शीट है, कहाँ से ये आई है, ठीक है। और ये कोई फेक नहीं है, ठीक है। कोई पहले आप सोचो कि ये फेक है, क्योंकि अभी तो कोई सीबीएसई ने डेट शीट निकाली नहीं है प्री बोर्ड की। तो ये वो वाले प्री बोर्ड की डेट शीट नहीं है जो सीबीएसई लेने वाला है। सबसे पहली बात तो ये डेट शीट कौन सी है, ये डेट शीट वो डेट शीट है सीबीएसई ने अपने सभी स्कूल्स के रीजन्स को जो है ये बोल दिया है कि भैया आपको जो है, आपको जो है कम से कम एक प्री बोर्ड जो है आपको सब्जेक्टिव पैटर्न में, जैसे सीबीएसई का जैसे सैम्पल पेपर रिलीज़ किया गया है, सब्जेक्टिव पैटर्न में सैम्पल पेपर के अकॉर्डिंगली ऑफलाइन मोड के अंदर, जी हाँ बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुन लीजिए, ऑफलाइन मोड के अंदर आपको बच्चों का कम से कम एक प्री बोर्ड जो है वो आपको लेना ही पड़ेगा, ठीक है, एक, ठीक है। अभी इसके अंदर दो डेट शीट है हमारे पास, वो दूसरे प्री बोर्ड की है। तो ये जो डेट शीट है ये एक रीजन की है, ठीक है। आपके रीजन की जो है, आपके रीजन की डेट शीट अलग हो सकती है। और सीबीएसई ने ये भी बोला है कि आ, जो स्कूल है वो अपने अकॉर्डिंगली भी डेट शीट बना के प्री बोर्ड जो है वो ले सकता है। तो ये एक रीज़न की है, आपका रीज़न अलग हो सकता है। आपकी डेट शीट जो है, आपकी डेट शीट आपके स्कूल्स के जो टीचर हैं वो आपको बहुत ही जल्दी जो है अवेलेबल करा देंगे। मिनिमम एक प्री बोर्ड सैम्पल पेपर का जैसा पैटर्न है, सब्जेक्टिव पैटर्न में और ऑफलाइन मोड में एक प्री बोर्ड होगा ही होगा। और ये वो वाला प्री बोर्ड नहीं है जो सीबीएसई का है, ठीक है, वो तो अलग ही है, वो तो अलग है, ये आपका स्कूल का ऑफलाइन प्री बोर्ड है, ठीक है। आपको सीबीएसई ने बोला कि भैया एक बारी तो लेना ही लेना है। तो ये हो गया प्री बोर्ड वन, ये एक रीज़न की है जिसमें आप देखेंगे दो मार्च को मैथमेटिक्स का है, तीन मार्च को फिजिक्स या इकोनॉमिक्स का है, चार को इंग्लिश का है, पाँच को बायोलॉजी और अकाउंटेंसी का है, सात को जो है आपका केमिस्ट्री, बिजनेस स्टडी और पोल साइंस का है, और आठ को जो है ऑप्शनल पेपर जितने भी हैं उसका है। तो भाई ये जो है ये प्री बोर्ड वन का है जो कि स्टार्ट है दो मार्च से, और आठ ये बेटा सबकी अलग अलग हो सकती है, ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा ये आपकी ही है, ये सब रीज़न की अलग अलग है, आपको बहुत ही जल्दी अवेलेबल हो जाएगी। आपके रीज़न की आपके टीचर जो है खुद भी बना के दे सकते हैं, और ठीक है खुद भी बना के दे सकते हैं डेट शीट, या सभी रीज़न को जो है डेट शीट प्रोवाइड करा दी गई है। अब रीज़न जो है अपने सभी स्कूलों के अंदर जो भी आते हैं उन सबको जो है प्रोवाइड करा देंगे। तो आपकी ये डेट थोड़ी आगे पीछे हो सकती है, सबकी जो है डेट अलग अलग होगी अलग अलग रीजन्स की, या स्कूल वाले खुद भी प्रोवाइड करा सकते हैं खुद बना के, लेकिन एक प्री बोर्ड जो है वो होगा ही होगा, ठीक है। और दूसरे प्री बोर्ड की अगर हम बात करें, दूसरे प्री बोर्ड की अगर हम बात करते हैं तो ये चौदह तारीख से लेके इक्कीस तारीख तक है, ठीक है।
ये मिनिमम बेटा एक तो होगा ही होगा, मतलब मैक्सिमम दो, दो तो लेना ही लेना है। सीबीएसई ने तो बोला भाई सभी स्कूल को कम से कम दो बारी जो है प्री बोर्ड लेना ही लेना है बच्चों का। मैं जो लूँगी वो तो अलग है, आप कम से कम दो बारी लीजिए ताकि बच्चों की जो है, ताकि बच्चों की जो है वो प्रैक्टिस हो सके, ठीक है, बच्चे अपनी परफॉर्मेंस को जो है चेक कर सके और ऑफलाइन मोड में होगा, बार बार कह रहा हूँ चिल्ला के। तो आपको क्या इन एग्ज़ाम को देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप इन एग्ज़ाम को नहीं देते हैं तो क्या होगा मेरे भाई, इन एग्ज़ाम को देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आप इसमें अपनी परफॉर्मेंस को चेक कर सकते हैं कि आपने जो पढ़ा है उसके अकॉर्डिंगली आप जो है कितने मार्क्स जो हैं वो गेन कर रहे हैं, कितने मार्क्स गेन नहीं कर रहे हैं। आपने जो पढ़ा था वो आपने जो है कुछ समझ भी आ रहा है या ऊपर से जा रहा है, बोर्ड के अंदर आप किस तरीके की परफॉर्मेंस करने वाले हैं। तो भैया ये जो एग्जाम है लास्ट प्री बोर्ड, अब वो आपके स्कूल के ऊपर डिपेंड करता है कि एक प्री बोर्ड लेता है या दो प्री बोर्ड लेता है, ठीक है। वैसे तो मोस्टली जो स्कूल है वो दो ही लेते हैं, ठीक है, लेकिन ऐसा भी हो सकता है एक प्री बोर्ड हो आपका। और ये भी जो प्री बोर्ड टू की जो डेट शीट है ये भी आपके स्कूल की अलग अलग हो सकती है। बार बार बोल रहा हूँ, सभी स्कूलों की प्री बोर्ड की जो डेट शीट है वो अलग अलग होगी। कहीं सोचो यही हमारी डेट शीट है, अलग अलग होगी सभी स्कूलों की, आपको बहुत ही जल्दी जो है प्रोवाइड हो जाएगी। ये एक रीज़न की है, ठीक है, दूसरे रीज़न की अलग आएगी, तीसरे की अलग आएगी, सभी रीजन के स्कूल की जो है डिफरेंट डिफरेंट डेट शीट आएगी। तो भैया वो आपके स्कूल के ऊपर डिपेंड करता है कि एक ले या दो ले, एक तो लेना ही लेना है, जैसा सीबीएसई के सैम्पल पेपर के सब्जेक्टिव पैटर्न के अकॉर्डिंगली है। आपको ये एग्ज़ाम देना है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसमें अच्छे मार्क्स गेन करने हैं, ठीक है जी। और उसके बाद उसके बाद जो है बेटा यहाँ पे आपके पास अब जो पढ़ने के जो दिन है, केवल ये समझ लीजिए केवल 25 दिन आपके पास रह गए हैं, सिर्फ और सिर्फ 25 दिन, क्योंकि उसके बाद ये तो लगे ही पड़ा है 25 तारीख तक। देखो पच्चीस, 25 फरवरी तक जो है आपके पास दिन रह गए हैं केवल और केवल पढ़ने के लिए। अब चलो पूरा फरवरी भी मान लेते हैं। उसके बाद बेटा मार्च से जो है ना, मार्च से तो आप भाई बिजी हैं क्योंकि आपके प्रैक्टिकल्स हैं, प्री बोर्ड्स हैं, और फिर आपके पास पढ़ने का बिल्कुल भी टाइम नहीं है। तो अब जो एक महीना बचा है इसको प्रॉपर यूटिलाइज़ कीजिए, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है फ-, फैब का महीना, क्योंकि अगले हफ्ते आपका भी टर्म वन का रिजल्ट है, उसमें अगर टाइम वेस्ट करोगे आप, डेट शीट कब आ रही है, ये कब आ रहा है, उसमें अगर टाइम वेस्ट करोगे तो भैया ये फरवरी कब निकल जाएगा। वैसे इसमें अट्ठाईस दिन होते हैं, ये कब निकल जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। इसमें आपको मार्क्स गेन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, आप अपनी परफॉर्मेंस को चेक कर सकते हो। तो ये सब एक महीना जो अब ये फरवरी आ रहा है, कल से लग जाइए। अगर अभी तक कुछ भी नहीं पड़ा तो मैं कह रहा हूँ भाई बहुत कुछ उखाड़ सकते हो एक महीने के अंदर अंदर, ठीक है। बहुत होता है एक महीना, बहुत कुछ उखाड़ सकते हो। अगर अभी बुक भी नहीं खरीदी है ना तो भी बहुत कुछ उखाड़ सकते हो, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्या आपके स्कूल ने प्री बोर्ड की डेट शीट प्रोवाइड करा दी है या नहीं करा दी है, और आपने अभी तक कुछ पढ़ा है या नहीं पढ़ा है। तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।